हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स देखिए, काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे और लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा है आ, कि bleminor cream use करें या फिर himalaya की clarina cream use करें। तो दोनों के बारे में बताने वाला हूँ, दोनों किन स्किन प्रॉब्लम में आप यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, अगर आपके चेहरे पर पिगमेंटेशन है, डार्कनेस है, dark spot है, इंच पिंपल्स है, तो वीडियो के अंत तक देखिएगा। सबसे पहले चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। तो फ्रेंड्स पहले हम बात करेंगे himalaya bleminor cream के बारे में। दोस्तों himalaya की bleminor cream देखिए इन स्किन समस्याओं में यूज कर सकते हैं आप इसको, जैसे कि चेहरे पर ब्लेमिश, पिगमेंटेशन और बिल्कुल हल्के dark spot हैं तो ये उसको रिमूव कर देती है और स्किन को क्लीन करती है। अब देखिए, bleminor cream all skin type है, सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तीस ग्राम का पैकेजिंग आता है और डेढ़ सौ रुपये के आसपास की प्राइसिंग रहती है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों ही क्रीमों के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से आप बाई कर सकते हैं कुछ डिस्काउंट के साथ। bleminor cream के अंदर हंड्रेड परसेंट नेचुरल इंग्रेडिएंटों का प्रयोग किया जाता है, कोई साइड इफेक्ट इस क्रीम के नहीं होते हैं, लेकिन आपको हल्की सी खुजली महसूस हो सकती है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे ही आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंटों का यूज किया जाता है। बात करें clarina cream की, तो देखिए clarina cream अलग है, bleminor cream अलग है, दोनों में फ़र्क समझे। clarina cream स्किन की एंच पिंपल्स को क्लीन करके त्वचा को क्लीन करने का काम करती है, हल्की सी डार्कनेस मिटाने के लिए भी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो स्किन पर अगर पिंपल्स एंच हैं, डार्कनेस है, तो आप clarina cream use कर सकते हैं। इस क्रीम के अंदर भी हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट का यूज किया जाता है और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। इस क्रीम से आपको हल्की सी खुजली महसूस हो सकती है अगर आप इंच पिंपल के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं तो। अब देखिए, ये क्रीम ऑल स्किन टाइप है, सभी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, मैन एंड वुमेन्स सभी। अब इस क्रीम के साथ में अगर आपको इंच पिंपल की समस्या है तो आप himalaya का एलोवेरा फेस वॉश या फिर नीम फेस वॉश यूज कर सकते हैं। अगर bleminor यूज कर रहे हैं तो himalaya का कोई दूसरा फेस वॉश यूज कर सकते हैं आप, आ, जैसे कि himalaya के बहुत सारे फेस वॉश हैं अवेलेबल, तो वो यूज कर सकते हैं इनके साथ में, या फिर आपकी स्किन के हिसाब से कोई भी सूटेबल फेस वॉश ले सकते हैं। अब जिनको पिगमेंटेशन ब्लेमिश समस्या है वो bleminor यूज करें और इंच पिंपल्स के तो clarina यूज करें।